बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना भारत के दौरे पर हैं। राष्ट्रपति भवन में पीएम ने शेख हसीना का औपचारिक स्वागत किया और पीएम मोदी और शेख हसीना की तस्वीरें आप देख रहे हैं। दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय वार्ता होगी। बड़ी बात है कि पंद्रह दिन के भीतर ये शेख हसीना की दूसरी भारत का दौरा है और इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी ने जिस दिन शपथ ग्रहण किया था उस दिन भी शेख हसीना भारत आई थी, उन्हें खास निमंत्रण दिया गया था। भारत और बांग्लादेश के बीच गहरे रिश्ते हैं और अगर बात की जाए सिर्फ साउथ एशिया की तो भारत का एक बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है बांग्लादेश और दूसरी तरफ भारत बांग्लादेश का इस एशिया में दूसरा सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है और भारत के पास बांग्लादेश सालाना करीब दो बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट करता है। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि भारत और बांग्लादेश के रिश्ते कितने गहरे हैं। भारत और बांग्लादेश के बीच कई क्षेत्र में इस वक्त सहयोग किया जा रहा है और जब वार्ता होगी आज प्रधानमंत्री मोदी के साथ तो उसमें व्यापार, इसके अलावा सुरक्षा और साथ ही साथ भारत और बांग्लादेश के बीच नए रेल लाइंस, इसके अलावा सड़क मार्ग और साथ ही जल मार्ग खोलने को लेकर भी बातचीत होगी। बहरहाल भारत और बांग्लादेश के बीच छह ट्रेन लाइंस है जो इस वक्त कार्य काम कर रहे हैं। इसके अलावा मंगला पोर्ट और चिटागोंग पोर्ट का भी इस्तेमाल भारत कर रहा है ताकि नॉर्थ ईस्ट के जो तमाम राज्य हैं वहां तक सामान को ले जाया जा सके, क्योंकि भारत के लिए बांग्लादेश के द्वारा सामान को ले जाना नॉर्थ ईस्ट के राज्यों जैसे त्रिपुरा, नागालैंड, मिजोरम ज्यादा आसानी होती है और इसके मद्देनजर आज भी कई समझौते किए जाएंगे। इसके अलावा बांग्लादेश चाहेगा कि भारत सामरिक रूप से भी यानी डिफेंस के क्षेत्र में भी बांग्लादेश की मदद करे। भारत की ओर से करीब करीब 100 बिलियन डॉलर्स की जो क्रेडिट लाइन है वो दी जा चुकी है, जिसे शायद 200 बिलियन डॉलर भी किया जाएगा और इस क्रेडिट लाइन के जरिए भारत बांग्लादेश में कई तरह के विकास परियोजनाओं के भी लिए काम कर रहा है, जैसे वहां पर अस्पताल बनाना, हॉस्टल्स बनाना, स्कूल्स बनाना, सड़कें बनाना। इसके अलावा भारत बांग्लादेश के पास एक्सपोर्ट भी करता है, बिजली एक्सपोर्ट करता है। करीब 1100 मेगावाट बिजली बांग्लादेश सालाना भारत से खरीदता है। तो ऐसे में आज की जो ये द्विपक्षीय वार्ता होगी बहुत अहम मानी जा रही है। बताया जा रहा है कि शेख हसीना भारत के दौरे के बाद चीन का दौरा करेंगी और चीन के बढ़ते वर्चस्व को देखते हुए बांग्लादेश इस वक्त भारत का एक ऐसा साझेदार है जो सामरिक रूप से और दुनिया के पटल पर हमेशा भारत के साथ खड़ा रहा है।